और यो टैन सित्धिदात्री वाकसात्ना लेखक पंडित्री रामशर्मा आचार्य अधिक न बोलना चाहिए। यों तो आध्यात्मिक द्रस्टी से मौन का महत्व अनन्थ है। मौन को मानसिक तब कहा गया है जिसकी साध्ना मनुश्य को मुनी बना देती है। मौन का आश्रय लिये बिना कोई भी मुमुक्षू, लक्षकी और अग्रसर नहीं हो सकता। जीवन की साध्नाओं में मौन का विशेश स्थान है, किन्तु लौकिक द्रस्टी तथा सांसारिक व्यवहार में भी इसका मुल्य, महत्व कम नहीं है। मौन से मनुष्य में गंभिरता की वृद्धी होती है, गंभिर व्यक्ती का आदर करने के लिए सभी तैयार रहते हैं, लोगों का उसमें विश्वास बढ़ता है, यहां तक कि पारिवारिक प्रसंगों तथा जगडों में लोग ऐसे पोज़वजन वाले व्यक्तियों को प देखते हैं, कम वाचालता, ओथ्वा, अल्प भाशन के आदर पर यह सामाजिक आदरभाव कुछ कम मुल्यवान नहीं है, यद्यपी सामाजिक सम्मान में व्यक्तिकत लाब का द्रश्टिकोन रखना उचित नहीं है, लोगों का आदरभाव एक बड़ा लाब है, इससे व् अनिर्वचनिय शितलता एवं संतोष की अनुभूती आती है, उत्तरदाइत्व का भाव बढ़ता है, जो की जीवन के हरक्षेत्र में उपयोगी होता है, तथा पी इससे अनेक प्रकार के अंचाहे स्थुल लाब भी होते हैं और हो सकते हैं, लोग प्रियव्यक्ति का कोई काम रुकने नहीं पाता, उसके दुखदर्द अत्ता अभाव अवशक्ता को लोग अपना समझते और हर समय यथा साध्य सहायता सहयोग करने को तैयार रहते हैं, लोकिक द्रस्टि से यह लाब जीवन विकास में कम उपयोगी नहीं होता, जीवन में मौन का समाविश कर ले अत्वा अल्पभाशी स्वभाव का विकास कर लेने पर निश्य ही व्यक्तित्व में गरिमा की वृद्धी होती है, मुख पर एक आभा का आभास वास करने लगता है, गरिमावान व्यक्ति परिचितों में ही नहीं, अब परिचितों के बीच विदेश अत्वा अंजान स्थानों आदी में लोग चुपचाप दूर खड़े व्यक्ति के लिए स्थान की व्यवस्था कर देते हैं, अपना स्थान देने तक को तैयार हो जाते हैं, जबकि स्थान के लिए जखचक करने और लड़ने जगणने वाले लोगों की सुविधा का कम ध्यान रखते हैं। बहुदा देखा जाता है देश सर्रार और वाद विवाद करने वाले लोग खड़े रहते हैं और मौन तथा किनारा कश लोगों को बैठने का स्थान मिल जाता है। इस प्रकार की अनेक छोटी मोटी सुविधाएं जीवन में अनेक बार बड़े-बड़े कारे संपादित कर देती हैं जबकि छोटी से छोटी असुविधा कुछ न कुछ प्रत्यक्ष न सही अप्रत्यक्ष मांसिक हानी तो करती ही है। मित भाषन अत्वा मौन से वाणी में प्रभाव बढ़ता है इसमें आध्यात्मिक प्रभाव क्या और कितना आ जाता है इस बात को छोड़ कर यदि लौकिक प्रभाव पर विचार किया जाए तो एक मोटी सी बात तो यह होती है कि अनावशक वाणी का अपव्याई न करके आ आवशक्ता अनुसार समय पर बोला यह बात की जाती है तो मौन द्वारा संचिस शक्ति भी शब्दों के साथ बाहर निकलती है विश्राम पाई हुई स्वर्ण लिकाये परिपूर्ण स्वर्ण निश्क्रमन करती है जिससे न केवल आवशक्ता अनुसार कथन का ही संबान ह बलकि शक्ति संपन, धीर, गंभिर स्वर्वी अपना एक विशेश अर्थ रखता है। बकवासी की तरह बहुदा लोग मिद व्यक्ता की वाणी में अमृत अत्वा असत्य का संदेह नहीं करते और अधिकतर उसके कथन का मुल्यांकन ही करते हैं। समाज में वचनों का मुल्यांकन कम महत्व की बात नहीं है। इससे साख बढ़ती और विश्वास पुर्ण वातवरन का निर्माण होता है। मौन रहने से सुख पर एक सौम्यता तथा सरलता का भाव विकास करने लगता है, जिससे स्थिती आदी भाव भंगी माओं में ही नहीं, द्रिष्टी में आकर्शन का चमतकार उत्पन हो जाता है, जो परकियों को भी अपना और अनेक अवस्थाओं में भी विरोधियों को भी सहयोगी बिना लेता है, इस सामन्य लाब को शुबलाब की सुची में रखा जा सकता है, अमौन अत्वा वाचालता बेकार का बातों नी बना देती है, वाचाल स्वभाव का व्यक्ति एक छोटे तथा महत्वहिन प्रसंग पर बोलता, बकता, चला जाता है, जिससे स्व पयोगिता यहां तक की अनर गलता का समाविश हो जाए, किसी के कथन से यह दोश जल्द ही पहचान लिये जाते हैं, तब लोग उसकी बातों पर विश्वास तो क्या ध्यान देना तक छोड़ देते हैं, अनेक लोग उससे बात करने से कत्राते और चतुर लोग तो मखौल तथा उपहास तक करने लगते हैं, वाचाल व्यक्ति जूठे के नाम से बदनाम हो जाता है और बहुत बार लोग उसकी सही बात को भी लंतरानी समझने लगते हैं, मौन अत्वा मीत भाशन इस वाचालता के दोश से बचाता और उससे हुने वाली हानी से अपनी रक्षा कर जो एक लाब ही माना जाएगा। नहीं आती, ऐसी दशा में उससे किसी की अप्रियता होने का प्रश्न ही नहीं उठता, बलकि वह दोग के बीच में समाधान करने वाला पंच बना लिया जाता है, जिससे उसकी मान्यता बढ़ती ही है। मौन से मनुष्य में सहन शक्ति की वृद्धी होती है। इसका एक करण तो यह है कि अधिक बात करने से मनुष्य की जिस प्राण शक्ति का व्याय होता है, मौन के अभ्यास में उसकी बचत होती रहती है। शरिर में शक्ति का संचय सहन शक्ति बढ़ा देता है, जो जितना निर्बल होता है, वह उतना ही असहन शिल होता है। यह एक स्वास्य संबंधी नियम है। निर्बल व्यक्ति की तरह शक्तिवान व्यक्ति को जल्दी क्रोध नहीं आता, अनेक अप्रिय प्रसंगों को वह हस कर टाल जाने की क्षमता रखता है, निश्य ही मौन साधना से उस शारिक तथा मानसिक शक्ति का विकास किया जा सकता है, काहवत प्रसिद है कि एक चुप सौ बलाओं को टालती है, यह जहां किसी अप्रिय प्रसंग के समय मौन हो, जाना संगर्श टालने में सहायता करता है, वहां मौन का सामान्य अभ्यासी, अपने मीत भाशी अव्थवा, मौन सुभाव के कारण ऐसी परिस्तिती का प्रावरम भी नहीं होने देता, बहुत बोलने और बात करने से एक छोटी सी बाद भी तूल पकड़ जाती है, उत्तर प्रत्यूतर से क्रोध बढ़ता है और बात सुलजाने के स्थान पर अधिक उलच जाती है, अप्रिय प्रसंग के समय मौन रहने वाला पक्ष प्राया जन्मत को अपने पक्ष में कर लेता है, इस प्र जाब का विशय ही है, घोपनियता मौनता के विशेश देन है, वाचाल व्यक्ति न तो अपने रहस्यों अत्वा मनतव्यों की रक्षा कर सकता है और न दूसरे के, उसकी अनियंत्रित जुबान भेद उदगाटन किये बिना चैन ही नहीं पाती, जबकि मौन द्वारा अपन राजनिती के क्षेत्र में गोपनियता का बहुत मुल्य है, संगोपन भाव वाले व्यक्तियों की वेदना, पीडा तथा अभाव को लोग नहीं जान पाते, संसार में दूस्टों, प्रवंचकों, विरोधियों, असदभाशियों तथा बिडंबकों की कमी नहीं, यह लोग दूसरे के भेद तता रहस्यों, अत्वमंतव्यों को जान कर हानी पहुँचाने की कोशिश किया करते हैं, मौनता का अभ्यास बहुत हद तक इन सजनों से रक्षा के लिए रहता है, बहुत से लोग तो परदेशों, बाजारों, यात्राओं तता अपरीचितों में केवल इ जल्द ही खुल जाते हैं और अपने रहस्यों को बतला दिया करते हैं, बाणी का अफ्याय न करने तथा मौनता को महत्व देने से विचार शक्ती बढ़ती है, उसकी बुद्धी अपेक्षाकृत अधिक स्थिर तथा संतुलित रहती है, संतुलित विचारों वाला हानी ला बड़ी ही सहायक होती है, कभी देखा जा सकता है कि जब मनुश्य किसी प्रसंग पर सोचना चाता है, तब वह एकांत की तलाश करता है, न तो वह उस समय बोलता और न किसी से बात ही करता है, बोलना और विचार दोनों क्रियाएं एक साथ नहीं हो सकती, विचारक जितने ग समस्या पर विचार करना होता था, तब तब वे अनेक दिनों मौन का व्रत लिया लिया करते थे, मौन नता का गुण कार्य में एकागरता तथा दक्षता को बढ़ा देता है, जो जितना मौन रहकर काम करता है, वह उतना ही अधिक कुशन तथा सही काम कर लिया करता है, बात अतुनी का काम कभी भी पुरी मात्रा में सही सही नहीं हो पाता। इस बात का एक बहुत बढ़िया उदाहर्ण महाभारत के संबन्द में प्रसिद्ध है। और कोई लिखता जाए। इस प्रकार से ही वह महानकार्य सुविधा पुर्वक अपेक्षित समय में हो सकता था। निदान उन्होंने गणेश जी का सहयोग प्राप्त किया। पूरा महाभारत लिख जाने के बाद व्यास जी ने पुछा गणेश जी आप इस वीच में बोले बिलकुल नहीं। गणेश जी ने कहा कि यदी में बीच-बीच में बात करता चलता तो निश्चय ही आपका यह काम होना कठीन ही नहीं। भार बन जाता। बोलने से मनुष्य की कार्य शक्ति का हरास होता है। जबकि मौनता पुर्वक कार्य करने से कार्य में रुची आती ह और जल्दी होता है इस प्रकार यदि विचार किया जाए तो पता चलेगा कि मौनता को महत्व देने से आध्यात्मिक ही नहीं न जाने कितने लौकिक लाव होते हैं जहां वाचालता एक दुरगुण है वहां मौनता एक दैवी गुण है जिसका अपने में विकास करना ही चाहिए किन्तु इसका यह अर्थ कदापी नहीं है कि मनुष्य बिलकुल बात ही न करें मौनता का मुल मंतव्य यह है कि जितना आवशक हो उतना ही बोला जाए अनावशक वारतालाप न करना अथ्वा योही निर्थक दिन भर हाहा हुहु न करते रहना ही मौन है जीवा पर सयम रख कर और वाणी विशयक मित व्याईता का अवलंब लेकर मनुष्य को अपनी शक्तियों में वृद्धी करना ही चाहिए वा उसकी जीवन के लिए बड़ा ही लावदायक एवं हित कर होका वाकसाद्ना निश्य ही सिद्धी दात्री है